हेलो नमस्कार साथियों, मैं मनीष यादव एक बार फिर आपके सामने एक नई सूचना लेकर। आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे जिन विद्यार्थियों की एक विषय में, दो विषय में या तीन विषय में बैक लगी है, वो छात्र अब कैसे, उन्हें अगर लगता है कि हमारे अंक ज़्यादा हो रहे थे, हमारा पेपर बहुत अच्छा हुआ था, लेकिन किसी कारणवश हमारे उस पेपर में, उस प्रश्न पत्र में या हमारी मार्कशीट में वो अंक नहीं चढ़े हैं जो उन्होंने किया था, या वो लोग फेल हो गए हैं, तो ऐसे छात्रों को अब आगे क्या करना चाहिए, उनकी क्या रणनीति होनी चाहिए, क्या ऐसे छात्र फिर से पास हो सकते हैं, क्या ऐसे छात्र डीएलएड सेकंड सेमेस्टर की परीक्षा दे पाएँगे या नहीं दे पाएँगे, तो पूरी चर्चा आज के इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं। अगर आप लोग भी डीएलएड प्रथम सेमेस्टर, द्वितीय सेमेस्टर के छात्र हैं तो यह वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है। आइए आज का जो टाइटल है अपना वो देखते हैं कि इस वाले वीडियो में हम लोग क्या देखते हैं। देखो, पहला आपका जो विषय है, पहला जो आपका बिंदु है वो यही है कि जो भी छात्र बैक हुए हैं, बैक का मतलब क्या है कि जिन, जैसे आप अपना रिजल्ट देख पा रहे होंगे, जिस भी आपके पेपर में डी लिखा हो, देखो आपका ए लिखा होगा, बी लिखा होगा, सी लिखा होगा, जहाँ तक सी लिखा है मान लो आप उस पेपर में पास हो, लेकिन जिस पेपर में, जिस प्रश्न पत्र के सामने अगर आपका डी लिखा है तो आप समझ लीजिए उस पेपर में आपका बैक लगा है। आप ऐसे मान के चलिए जो प्रश्न पत्र आपका 25 अंक का था उसमें अगर आपका 12 नंबर आ रहा है, है ना, तो आप उसमें पास हैं। अगर वहाँ 11 लिखा है तो आप उसमें पास नहीं हैं। 50 वाले में अगर आपका 25 लिखा है तो आप पास हैं, 24 लिखा है तो आप फेल हैं। ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए अपनी मार्कशीट को देखकर। अल्टीमेटली जिसकी मार्कशीट में एफ ए I L यानी कि फेल लिखा है तो आप समझ जाइए कहीं ना कहीं आपका कोई ना कोई विषय ऐसा है जिसमें आपने कम अंक प्राप्त किए हैं। अब बहुत सारे भाई बहन ऐसे हैं जिन्हें ये लगता है कि हमने पेपर बहुत अच्छा किया था लेकिन उसके अनुरूप हमें वो अंक नहीं मिल पाए हैं, तो ऐसे छात्र क्या अपनी उत्तर पुस्तिकाओं को पुनः देख सकते हैं, उनका पुनः मूल्यांकन करा सकते हैं, तो इस पर हम लोग देखते हैं। देखिए, ये आपका पत्र जारी किया गया है परीक्षा नियामक प्राधिकारी को, समस्त जो डाइट है उनके और जो भी आपके निजी प्रशिक्षण संस्थान हैं उनको, यानी कि जो आपके प्राइवेट और जो डाइट है सभी के लिए पत्र जारी किया गया। और इसमें बताया गया है कि सेमेस्टर परीक्षा वर्ष 2022 के अंकानुसंधान हेतु ऑनलाइन आवेदन पूरित किए जाने, यानी कि आपका जो स्क्रूटनी है उसका फॉर्म आ गया है। साधारण भाषा में अगर कहें तो आपको ये फॉर्म कब से भरना है और कब तक रहेगा, इसकी प्रक्रिया कैसे चलेगी और इसका जो रिजल्ट है वो कब तक आ जाएगा, क्या इसका रिजल्ट डीएलएड सेकंड सेमेस्टर के बाद आएगा या उससे पहले आएगा, अगर आप पास हो जाते हैं तो क्या आप डीएलएड की सेकंड सेमेस्टर की परीक्षा दे पाएंगे। तो देखो, इसमें लिखा है आपका पुराने किसी भी सेमेस्टर के छात्रों, देखो ऐसा होता है डीएलएड पंद्रह अठारह बैच का कोई ऐसा विद्यार्थी है जो फर्स्ट सेमेस्टर का पेपर दिया था, जो मतलब इसमें पुराने छात्र भी सम्मिलित रहते हैं, है ना, तो 21 वाले आप लोग हैं।
तो इनको क्या क्या करना है कि आवेदन इनके B T C exam dot in पर होंगे, आपको इसकी टेंशन नहीं लेनी है। अगर आप प्राइवेट कॉलेज से हैं, अपने कॉलेज में संपर्क करिए, ये फॉर्म आपके कॉलेज और डाइट से ही भरे जाएंगे, है ना। कॉलेज से आपका जो ये कॉलेज लॉगिन है ना, उससे ये भरा जाएगा। इसकी जो तिथि रहने वाली है वो आपकी बीस आठ दो हज़ार बाईस से उन्नीस नौ दो हज़ार बाईस तक ये फॉर्म भरे जाएंगे। इस स्थिति में इन तिथियों के अंदर ही आपको ये अपने फॉर्म भर देने हैं। अब ये फॉर्म कैसे भरा जाता है, आप अपने कॉलेज जाएंगे, वहाँ आपको एक ऑफलाइन फॉर्म दे देंगे, यानी कि आपको एक कागज़ दे देंगे, उसमें आपसे डिटेल्स मांग लेंगे, उसके आधार पर ही फिर वो लोग उसको ऑनलाइन कर देते हैं। इसके अलावा ये किसी भी परिस्थिति में ऑफलाइन आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा, आपके कॉलेज से आपका ही ऑनलाइन भरा जाएगा, ये आपके कॉलेज से भरा जाएगा, इसमें आपको कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। और इसके बाद ये सारे जो भी प्राइवेट कॉलेज हैं ये डाइट से ये अप्रूव हो जाएंगे, तो आपका पता चल जाएगा कि हाँ आपका सही भरा है या नहीं भरा है। आपका यहाँ देखो सौ रुपये मात्र एक पेपर का लगेगा, अधिकतम आप दो पेपर में स्क्रूटनी करा सकते हैं। हो सकता है कि आपके कॉलेज वाले कितना वसूलते हैं ये उस पर निर्भर करता है, वैसे दो सौ रुपये लेते हैं, है ना। ये तो बात होगी इसकी। तो ये बात हो गई कॉलेज के लिए कि इनको क्या करना है, अपना ऑनलाइन आवेदन करना है, है ना। अब इसका रिजल्ट कब तक आएगा बताइए, इसका रिजल्ट कब तक आएगा? अब बहुत सारे विद्यार्थी सोचते हैं कि भाई हम आवेदन कर देंगे, ये कॉपियाँ चेक होंगी, कितने दिनों में कॉपियाँ चेक हो पाएंगी और कब तक इसका रिजल्ट आ पाएगा। तो देखिए आप लोग अगर एक महीने का आवेदन करते हैं तो एक महीना ही लगभग आपका तीस से चालीस दिन आपका लगता है ये स्क्रूटनी के प्रोसेस में। ये उस पर भी निर्भर करता है कि नंबर ऑफ स्टूडेंट कितना है, है ना। तो आपका एक महीने से दो महीने के बीच में समय लग जाता है, लेकिन ये रिजल्ट जो है आपका सेकेंड सेमेस्टर से पहले आ जाएगा। कब आ जाएगा? सेकेंड सेमेस्टर पहले आ जाएगा। अब किनको इसके लिए आवेदन करना है, मैंने आपको बताया था एक दो तीन चार नंबर तक वाले जो विद्यार्थी हैं स्क्रूटनी के लिए आवेदन कर दो। अधिकतम आप दो विषय में कर सकते हो, आपको दो सौ रुपये पैसा देना पड़ेगा। हो सकता है स्कूल वाले कॉलेज वाले आपसे थोड़ा सा एक्स्ट्रा ले लें, कोई दिक्कत नहीं है। जो विद्यार्थी बैक हो गए हैं उनको स्क्रूटनी के लिए आवेदन कर देना चाहिए, मेरी सलाह यही है। अगर आप स्क्रूटनी में पास हो गए हैं तो वेल एंड गुड, बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आपको बैक तो देना ही देना है। बैक आपको बाद में देना पड़ेगा, स्क्रूटनी आपका पहले हो जाएगा। अब बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी जिनका पचास में तीन आया है, पचास में चार आया है, तो ऐसे लोगों को भी आवेदन करना है। हो सकता है आपका तैंतीस हो, आपका चवालीस हो, तीस हो, है ना। तो ऐसे लोग भी चूके नहीं, आवेदन जरूर कर दें ताकि आप क्या कर पाएँ, आप उस विषय में पास हो सकें। अब बहुत से ऐसे विद्यार्थी हैं जो बिल्कुल कंफ्यूज हैं, जिनके तीन नंबर हैं पंद्रह में, पाँच नंबर हैं, सात नंबर हैं, तो ऐसे विद्यार्थी अगर चाहें तो करवा सकते हैं, अन्यथा की स्थिति में कोई फ़ायदा नहीं है। एक सच्चाई ये है कि आपके केवल दस परसेंट ऐसे चांस होते हैं, मतलब इससे भी कम, कि आपका स्क्रूटनी में अंक बढ़े, वरना 95 परसेंट आपका अंक नहीं बढ़ता है। आपको जैसे जितने आपके अंक हैं उतने ही आपके अंक रहेंगे। बहुत रेयर केस है, किसी का नंबर बढ़ जाए, है ना। हालांकि तो बढ़ते हैं, लेकिन अब आपके अगर तीन तीन विषय में बैक है तो आप कहें कि भाई हर विषय में आपका अंक बढ़ जाए, तो ऐसा संभव नहीं होता है। तो ये एक सच्चाई है, इसको आपको स्वीकारना पड़ेगा, है ना। अब ऐसे विद्यार्थी हैं जिनका बढ़ जाता है, तीन विषय में अगर बैक है, एक विषय में अगर उनका अंक बढ़ जाता है तो वो डीएलएड सेकंड सेमेस्टर में आ जाएंगे और सेकंड सेमेस्टर की परीक्षा भी दे पाएंगे, है ना। अब जो विद्यार्थी प्रथम सेमेस्टर में पास हो गए हैं, अच्छे अंक आए हैं, अब उनको लगता है कि गुरुजी हम क्या करें, कौन सी ऐसी स्ट्रेटजी फॉलो करें जिससे हमारा आगे कभी द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ किसी में भी बैक ना लगे। तो ऐसे विद्यार्थियों के लिए हमने नोट्स तैयार किए हैं। अगर आप लोग पीडीएफ फॉर्मेट में नोट्स लेना चाहते हैं तो आप पीडीएफ फॉर्मेट में भी नोट नोट्स ले सकते हैं। पीडीएफ आपको हम व्हाट्सएप पर या टेलीग्राम पर नहीं भेजते हैं। पीडीएफ आपको Manish academy Google Play Store से जाके एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ से आप डाउनलोड कर लेंगे, अपना अकाउंट बनाएंगे तो उसमें आपको पीडीएफ मिल जाएगा। अगर आप नोट्स घर मंगवाना चाहते हैं अपने घर पर बाई पोस्ट, तो आप हमें व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं चौरानवे ग्यारह छियानवे इक्यानवे बीस। आप लोग कॉल न किया करें, केवल व्हाट्सएप करें। आपको एक दिन में दस दस मिनट में, पंद्रह मिनट में, एक घंटे, दो घंटे आपको रिप्लाई मिल जाएगा। कॉल करने से क्या होता है, असुविधा हो जाती है। तो आप लोग व्हाट्सएप पर मैसेज करो। अगर आप सबसे पहले इसका डेमो देखना चाहते हो कि गुरुजी ये नोट्स कैसा है, कैसा दिखेगा, तो अगर आप देखना चाहते हो तो आप हमें लिख के भेज दो, गुरुजी सेकंड सेमेस्टर का हमें डेमो भेज दीजिए, है ना, तो हम आपको डेमो दिखा देंगे। अगर आपको नोट्स लेना है तो आप यहीं मैसेज करके अपनी जानकारी ले सकते हैं, है ना। बाकी एक जानकारी आपके लिए और है, वो कुछ इस प्रकार है।
आगे बढ़ने से पहले आप लोगों के लिए एक ज़रूरी सूचना, अगर आप लोग कम समय में और बहुत अच्छे अंकों के साथ UP triple S C P E T अगर एग्ज़ाम क्वालिफाई करना चाहते हैं तो आपके लिए हम एक बेस्ट बुक लेके आए हैं। ये आपकी स्टडी गाइड है जो आपकी अग्रवाल पब्लिकेशन के द्वारा प्रकाशित की जाती है। अगर आप इस किताब को पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा यह किताब अन्य किताबों से कितनी अच्छी है। इस किताब में आपको पुराने ईयर के जितने भी पेपर्स रहेंगे वो मिल जाएंगे, साथ के साथ ही आपके नवीनतम पैटर्न पर आधारित है। लेते हैं ये किताब कैसी है। इसमें आपको बहुत सारे विद्यार्थी हमसे आए दिन पूछा करते हैं कि सर एक ऐसी किताब बताइए जिसमें पूरा सिलेबस हो, यानी कि हमें अलग-अलग किताबें न लेनी पड़ी। तो आपके लिए सबसे बेस्ट बुक है। अगर आप लोग ये किताब लेते हैं तो आपको ये नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप दी हुई लिंक से इसको खरीद सकते हैं और वहाँ से आपको ये किताब मिल जाएगी। इसमें आपको टॉपिक वाइज, चैप्टर वाइज आपको क्वेश्चंस भी मिल जाएंगे जो आपकी परीक्षा की तैयारी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसमें आप लोग देख पाएंगे कि पूरा सिलेबस इसमें डिफाइन किया गया है कि कौन-कौन से ऐसे टॉपिक हैं, कौन-कौन से ऐसे चैप्टर्स हैं और किन चैप्टर से किन टॉपिक से कितने नंबर का पूछा जाता है। तो इससे आपकी तैयारी में और चार चांद लग जाते हैं जब आपको ये पता चल जाता है कि कौन सा चैप्टर कौन सा टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो आप उस टॉपिक पर ज़्यादा ध्यान दे सकते हैं। अगर आप लोग भी यूपी ट्रिपल एस सी के लिए तैयार हैं, आपने आवेदन किया है, तो आप इस किताब को ज़रूर खरीदें।